shubham tech में आप सबका स्वागत है। आज से तकरीबन दो साल पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी मेंथा प्लांट के ऊपर, जो अभी आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। उस वीडियो पे आप सब लोगों ने ढेर सारा प्यार दिया, उस पे आपने 1200 से ज्यादा लाइक्स दिए, एक लाख से डेढ़ लाख से ज्यादा लोगों ने वो वीडियो देखी है। तो उस वीडियो पे आप में से बहुत सारे लोगों ने डिफरेंट कमेंट्स करे थे, उन सारी कमेंट का आज मैं आपको जवाब दूँगा। तो वीडियो लास्ट तक देखना, कहीं पर भी स्किप मत करना। अगर आपने ये मेंथा वाला मेंथा वाली वीडियो अब तक नहीं देखी है, अगर ये तो पहले आप ये वीडियो देखना, देन इसके बाद ये वाली वीडियो देखना। जो मेंथा प्लांट वाली वीडियो है उसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। रवि जी पूछ रहे हैं, मैंने भी यही प्लांट लगा रखा है, इससे टाइम ज्यादा लगता है। रवि जी हाँ, इसमें जो मेंथा प्लांट है उसमें टंकी में से पूरा, मेंथा के पेड़ में से पूरा ऑयल निकलने में तकरीबन साढ़े तीन घंटे निकल लगते हैं एक टैंक में से ऑयल निकलने में। धर्मपाल जी पूछ रहे हैं, पिपरमेंट प्लांट लगाने में कितने धन की आवश्यकता होती है? धर्मपाल जी, ये दो टैंक टैंक वाला जो पिपरमेंट प्लांट है इसमें टोटल एक एक चीज की हम कॉस्ट मिला लें तो तकरीबन आपको साढ़े सात लाख रुपए खर्च करने होंगे इस जैसा प्लांट लगाने के लिए। अभी कोविड की वजह से जो आयरन है, लोहा है, उसके जो पैसे हैं वो भी बढ़ चुके हैं, तो हो सकता है कि आपको साढ़े सात लाख रुपए से थोड़ा से ज्यादा का प्लांट ये पूरी कॉस्ट पड़े। मुन्ना यादव जी पूछ रहे हैं, मेंथा का कचरा खेत में डालने से क्या लाभ होता है? मुन्ना जी, मेंथा का जो कचरा होता है उसे जब हम खेत में डालते हैं उससे क्या होता है, खेत की जो उर्वरक क्षमता है वो बढ़ जाती है। तो खेत में अगली साल आप कोई जो भी फसल आप करेंगे वो अच्छी होगी और उसमें आपको ज्यादा पैदावार मिलेगी। सुरेंद्र जी पूछ रहे हैं, प्राइस क्या होती है केजी के हिसाब से? सुरेंद्र जी, जो मेंथा ऑयल की प्राइस है वो मार्केट पर डिपेंड करती है और ये चेंज होती रहती है। अगर अभी की मैं बात करूँ तो एक हजार बीस रुपए का भाव चल रहा है मार्केट में। राहुल जी पूछ रहे हैं, ये प्लांट कहाँ है? राहुल जी, ये प्लांट है वो अलीगढ़ में स्थित है। सलमान जी पूछ रहे हैं, ये कितने घंटे में होता है? तो ये ऐसे कि मैंने बताया साढ़े तीन घंटे में एक प्लांट में से और एक, एक टैंक में से जो ऑयल है वो एक्सट्रैक्ट हो जाता है। रवि जी पूछ रहे हैं, सर ये स्टीम डिस्टिलेशन पर वर्क करता है? हाँ, ये स्टीम डिस्टिलेशन पर वर्क करता है। आ, इसमें क्या होता है कि जो टैंक होता है उसमें नीचे से गर्म स्ट्रीम स्टीम होती है, भाप होती है, वो लगा, अंदर एंटर करी जाती है और ऊपर से गर्म स्टीम जो निकलती है वो मेंथा के पेड़ में से ऑयल को एक्सट्रैक्ट कर लेती है। फिर बाद में क्या होता है कि कुछ इस तरीके से हम भाप को पानी में बदल देते हैं, तो इसमें ऑयल होता है वो ऊपर आ जाता है और जो वाटर होता है वो नीचे रह जाता है। चलिए देखिए, मैंने इस वीडियो में एक कप में लेके दिखाया है कि किस तरीके से ऑयल ऊपर होता है। तो आप देख सकते हैं कि एक छोटी सी लेयर ऊपर आप देख रहे हैं अलग, ये ऑयल है और नीचे का पूरा वाटर है। तो कुछ इस तरीके से मेंथा प्लांट में ऑयल और वाटर को अलग करते हैं। सो, आप में से एक भाई ने पूछा था जो चेन कुप्पी होती है, यानी जो ये टैंक्स होते हैं इनको लिफ्ट करने के लिए आप देख रहे हैं ये सांकर सी लटकी हुई है। ये एक मैकेनिज्म होता है, पूरा मोटर से घूमता है और गियर सिस्टम होता है। इसकी जो पूरी कॉस्ट है वो पच्चीस हजार रुपए है, तो तकरीबन पच्चीस हजार रुपए में पूरी कॉस्ट पड़ती है उसकी। आ, इस जो टैंक है उससे और भी चीज का आ, वो निकल आता, और भी चीज का ऑयल निकल सकता है, जैसे तुलसी का निकल सकता है और गेंदा होता है, गेंदा का भी निकल जाता है। सो, यही आप सब लोगों के क्वेश्चंस थे जिनका जवाब मैंने आपको दे दिया। अगर स्टिल आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको जवाब दे दूंगा। आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहां पर मैं आपके हर क्वेश्चन का वन टू वन रिप्लाई देता हूं। आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक तो करना ही, साथ के साथ अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करना, जिससे कि उनके मेंथा प्लांट से जुड़े हुए जो भी क्वेश्चन प्रश्न होंगे वो सारे उन, उन्हें उनका उत्तर मिल जाएगा। मैं आपके लिए मेंथा प्लांट से जुड़े हुए वीडियोस लाता रहता हूं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे क्या कि नेक्स्ट टाइम मैं आपकी वीडियो लाऊंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। जय हिंद, जय भारत।